हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करेंगे लंकाशायर और एसेक्स के बीच में जो मैच खेला जाएगा टी ट्वेंटी ब्लास्ट का, जो कि मैनचेस्टर में खेला जाएगा, इसके बारे में फुल प्रीव्यू लेके आए हैं। पूरा वीडियो देखना है क्योंकि इसमें आपको इन्फॉर्मेशन और जो भी इस मैच के बारे में, इस मैच से रिलेटेड न्यूज़ है, स्क्वाड में बड़े बड़े चेंजेस हुए, एवरीथिंग गाइडेंस शेयर कर दिया जाएगा, जिससे आप अपनी टीम खुद से बना पाएंगे, वो भी कॉन्फिडेंस के साथ। तो बस आप पूरा वीडियो देखिएगा। एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, आफ्टर टॉस की सारी अपडेट और इस वीडियो के बाद कुछ भी न्यूज़ आता है तो वो सब हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्म करते हैं। तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ना बहुत ज़रूरी है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे दिया गया है। तो जल्दी से जाइए और जुड़ जाइए, कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में मिल जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें, मैनचेस्टर का ये ग्राउंड है। ओवरऑल देखा जाए तो ये एक typical England sorry typical England की तरह जो जो पिच रहते हैं वो बिहेव करते हैं वैसा है, बस ये थोड़ा सा ज़्यादा बैटिंग फ्रेंडली है, यानी कि बैलेंस रहता है, लेकिन ये थोड़ा ज़्यादा बैटिंग फ्रेंडली है, प्लस इनिशियल मूवमेंट रहता है और जो भी फास्ट बॉलर्स रहते हैं उनको। अभी तक इस टूर्नामेंट में यहाँ पे चार मुकाबले खेले गए हैं, जो कि दो मुकाबले फर्स्ट बल्लेबाजी करते हुए टीम और एक मुकाबला बाद में बल्लेबाजी करते हुए टीम जीती है। एक मुकाबला नो रिजल्ट या टाई रहा है। एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर एक सौ पिचासी और सेकंड इनिंग का एक सौ अस्सी का। स्पिनर्स ने चौदह, पेसर्स ने चौंतीस। जो ये चार मुकाबले खेले गए उनका डिटेल यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे एक सौ तिरासी बना था, यहाँ पे भी एक सौ तिरासी बना, यहाँ पे भी एक सौ तिरासी बना, ये एक सौ इकहत्तर, उसके बाद दो सौ उन्नीस बना, दो सौ बना, यहाँ पे एक सौ अड़सठ बना, एक सौ उनहत्तर चेज हो गया। तो यहाँ पे स्कोरिंग होती है अगर बल्लेबाज खुद खराब ना खेले तो, ठीक है। हेड टू हेड के रिकॉर्ड आप देख सकते हैं, दोनों टीम के बीच में दो मुकाबले खेले गए हैं, एसेक्स ने जीते हैं। दोनों टीम के बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख सकते हैं आप लोग, क्योंकि दोनों ही टीम में बहुत बड़े बड़े चेंजेस हुए हैं, क्योंकि कुछ प्लेयर जो लंकाशायर की टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रही थी, जॉस बटलर थे इनके पास, इनके पास रिचर्ड ग्लीसन थे, इनके पास जो एम पार्किंसन थे, ये मैक्सिमम जो प्लेयर्स हैं वो अभी इंडियन टीम के साथ जो मैच हो रहा है उसमें है, तो यहाँ पर ये लोग नहीं खेलेंगे, जिसकी वजह से इनकी टीम थोड़ी सी वीक नज़र आ रही है। अदरवाइज अगर आप देखेंगे तो बैटिंग बॉलिंग स्टाइल आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैक्सिमम राइट हैंडर्स है, यहाँ पे दो लेफ्ट हैंडर है। इनकी टीम से अगर आप देखेंगे तो ऑफ स्पिनर सिमोन हार्मर, उसके बाद यहाँ पे डी लॉरेंस है, अगर ऑफ स्पिनर की और ज़रूरत पड़ती है तो यहाँ पे left arm orthodox Tom Hartley है, ठीक है। ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान देना, लियाम हर्ट और जेम ओलरी में से कोई एक खेलेगा। अब एसेक्स की टीम का probable playing eleven with recent score देखते हैं तो लास्ट पाँच मैच का आपको इनका रिसेंट स्कोर दिख रहा होगा, जहाँ पे अगर आप देखेंगे तो रॉसिंगटन लास्ट दो मैच से अच्छा कर रहे हैं। वैसे पहले आप इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स देख लो कि कौन है, M K Pepper, D Lawrence, P Walter, Daniel Sams, Simon Harmer, Aaron Beard, but Adam Rossington and यहाँ से सैमुअल कुक। अगर एडम रॉसिंगटन लास्ट दो मैच से अच्छा कर रहे हैं और अगर सैमुअल कुक की टीम पहले गेंदबाजी करे तो ये दथ में गेंदबाजी करते हैं। बी एलिसन है, उसके अलावा रेसली काफ़ी नीचे ऊपर होते रहते हैं अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, ठीक है। लास्ट मैच के परफॉर्मेंस आप इनके देखना। उसके अलावा इनके जो ओपन बॉलर हैं A Beard, Samuel Cook, Daniel Sams, death में देखो सैमुअल कुक, सैमुअल कुक और डैनियल सैम्स ही आते हैं, बट एक ओवर कभी सिमोन हार्मर तो कभी एलिसन लेके आते हैं। जो इनकी टीम से पूरे चार ओवर की गेंदबाजी डालता है वो कौन है, देखो Daniel Sams, Samuel Cook, B Ellison, उसके बाद सिमोन हार्मर।
ये चारों अच्छे खासे ओवर डालते हैं। कभी कभार एरन बियर्ड भी चार ओवर डालते हैं, बट कभी कभार शेयर कर लेते हैं, जैसे लास्ट दो मैचेस से कर रहे हैं। इसके अलावा जो शेयर करते हैं तो पी वॉल्टर या डैन लॉरेंस ओवर डालते हैं, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। उसके अलावा इनके टीम के प्लेयर वाइज स्टैट्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। एम पेपर का उनतीस का एवरेज है, रिसेंट स्कोर आपके सामने है, ये जो अभी हमने ऊपर देखा। उसके बाद एडम रोसिंगटन इक्कीस का एवरेज है, लास्ट दो मैचेस में अच्छा किया है। और जिसके नाम क्या गया ऐसा आपको वो मतलब पी का निशान दिख रहा है, वो इंपॉर्टेंट स्टैट्स रखता है, ठीक है। बैट्समैन सेक्शन से इनके पास पी वॉल्टर है, जिनका जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है स्टैट्स वाइज। उसके बाद यहाँ पे Dan Lawrence and Tom Risley, but Tom Risley काफ़ी नीचे खेलने आते हैं। उसके बाद यहाँ पे डैनियल सैम्स है, सैम हार्पर है, दोनों इंपॉर्टेंट है ऑलराउंडर सेक्शन में। बॉलिंग सेक्शन में सैमुअल कुक ठीक ठाक बॉलर हैं, जो मैंने आपको बताया अगर फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग आती है तो। एरन बियर्ड भी ठीक ठाक है, चौदह मैच में अठारह विकेट है। B Ellison right arm fast medium थोड़े से डिसेंट। उसके अलावा अब लंकाशायर की टीम की बात करें तो जैसा मैंने आपको बोला जॉस बटलर चले गए हैं, अब इनकी टीम से मैथ्यू पार्किंसन, रिचर्ड ग्लीसन, तीन स्टार प्लेयर्स इनके चले गए हैं। तो अब इनकी टीम से ल्यूक वेल्स जो कि पहले ओपन कर रहे थे, हो सकता है और पी सॉल्ट भी नहीं है इनके पास, तो हो सकता है ल्यूक वेल्स ओपन करे और फिर डैन विलास विकेट कीपिंग करेंगे, क्योंकि उससे पहले ल्यूक वेल्स ही ओपन कर रहे थे, ठीक है। तो इनकी टीम के जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है Keaton Jennings, Steven Croft, Dan Vilas, Tim David और टॉम हार्टली। बट यहाँ पर केटन जेनिंग्स का फॉर्म काफ़ी ख़राब चल रहा है, ल्यूक वेल्स का फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है। उसके अलावा ल्यूक वुड अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो डेथ में आते हैं। अभी मैं आपको और आगे दिखाता हूँ। जे मॉलरी, लियाम हर्ट में से कोई एक खेलेगा। अगर इनकी टीम एक स्पिनर खिलाना चाहेगी तो मॉलरी को खिलाएगी, अदरवाइज लियाम हर्ट खेलेंगे। अब इनकी टीम से अगर आप ओपन बॉलर देखेंगे तो Luke Wood, Danny Lamb death में, Tom Hartley, Luke Wood, Danny Lamb, यही तीन हो सकते हैं। अब इनकी टीम से जो अच्छे खासा ओवर डालने के चांसेस रखेंगे, क्योंकि इनकी टीम से रिचर्ड ग्लीसन, मैथ्यू पार्किंसन जो चार चार ओवर डालते थे वो अब नहीं डालेंगे। तो कुल मिला के देखो Luke Wood, Tom Hartley, Danny Lamb, ये लोग अच्छे खासे ओवर डाल सकते हैं, अभी चांसेस हैं, ठीक है। उसके अलावा ल्यूक वेल्स लास्ट के कुछ मैचेस से अच्छे खासे ओवर डाल रहे हैं। इवन अब इनकी टीम से जो लेग स्पिनर थे वो भी नहीं है, मैथ्यू पार्किंसन, तो मोस्ट प्रोबेबली आपको ल्यूक वेल्स अच्छे खासे ओवर डालते हुए फिर दिखेंगे। और उसके अलावा ये लोग लियाम हर्ट, टॉम बेली को खिलाएंगे तो ये लोग ओवर डाल सकते हैं। और जैसा मैंने आपको बोला कि ल्यूक वुड और डैनी लैम्ब हमेशा चार चार ओवर नहीं डालते, कभी कभार ये शेयर भी करते हैं, ठीक है। तो अगर ये लोग शेयर करते हैं तो फिर वो Tom Bailey, Liam Hart, Steven Croft या फिर टिम डेविड के पास जाएगा ओवर, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। अब इनके टीम के प्लेयर वाइज स्टैट्स देख सकते हैं। डैन विलास अट्ठाईस का एवरेज है, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इसके बाद टिम डेविड हो गए, स्टीवन क्रॉफ्ट हो गए, केटन जेनिंग्स, बट केटन जेनिंग्स का फॉर्म अच्छा नहीं है। आप इनके स्टैट्स देख सकते हैं, ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, इनका पहले भी हमने मैच कवर किया। अदरवाइज अभी हम जब टीम एनालिसिस टीम देखेंगे तो वहाँ पे हम हर एक प्लेयर के बारे में देखेंगे, एनालिसिस करेंगे, हर एक प्लेयर का समझेंगे कौन किस सिचुएशन में बेटर रहेगा। यहाँ पे टॉम हार्टली का रिकॉर्ड तो अच्छा नहीं है, बट अभी फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है। इन सबका रिकॉर्ड आप देख सकते हैं। इसके अलावा कुछ भी चेंज होगा हम आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करेंगे, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिया है, तो जल्दी से जाइए और जुड़ जाइए। विकेट कीपिंग सेक्शन से स्टार्ट करेंगे दोस्तों। एक चीज़ का ध्यान रहे कि स्क्वाड में जो चेंजेस हुए हैं वो ध्यान रखना, और जो प्लेयर्स मैंने आपको दिखाए हैं, जिनका स्टेट्स दिखाया, मोस्ट प्रोबेबली उन्हीं प्लेयर्स में से खेलने वाले, क्योंकि वही लोग स्क्वाड में है, तो मोस्ट प्रोबेबली भी क्या आप उन्हीं में से खेलते हुए प्लेयर्स को देखेंगे।
इसके बाद यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो पी सॉल्ट नहीं खेलेंगे, एम पेपर रॉसिंगटन। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, एम पेपर का जो रिकॉर्ड है वो रॉसिंगटन से बेहतर है, ठीक है। और लास्ट दो मैचेस से एम पेपर फॉर्म में नहीं दिखा, बट उससे पहले उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया, एटीज़ में भी स्कोर किया है। और विकेट कीपिंग जो है वो रॉसिंगटन कर रहे हैं। ये आते हैं तीन नंबर पर, ये आते हैं एक नंबर पर। एडम रॉसिंगटन थोड़े हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं, लास्ट दो मैचेस से इनका फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है, ठीक है। तो अभी के लिए मैंने दोनों को लिया हुआ है, लेकिन अगर यहाँ पर एसेक्स की टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो इनमें से किसी एक को मिस करके हमें पी वॉल्टर को लेना पड़ेगा, क्योंकि पी वॉल्टर का बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे है। और पी वॉल्टर देखो अच्छे प्लेयर हैं, इनका इनका वो नहीं है, बस अब बॉलिंग नहीं डालते उतनी ज़्यादा, लेकिन ये बॉलिंग भी डालने के लिए जाने जाते हैं, कभी भी एक आध ओवर डाल सकते हैं। अच्छे हिटर हैं, एज अ फिनिशर इनकी टीम इनको खिलाती है, लास्ट में आके हिटिंग भी कर देते हैं, लास्ट मैच में भी फिफ्टी प्लस स्कोर किया हुआ है, तो रह रह के ये अच्छा स्कोर करते हैं। बट प्रॉब्लम क्या है कि इनकी बैटिंग ऑर्डर थोड़ी नीचे, अगर इनकी टीम फर्स्ट बल्लेबाजी करेगी तो एम पेपर और एडम रॉसिंगटन में से जिसको भी आप मिस करना चाहें, मैंने दोनों का आपको नेचर बताया। विकेट कीपिंग एडम रॉसिंगटन कर रहे हैं, ओपन कर रहे हैं, और एम के पेपर थोड़ा रॉसिंगटन से ज़्यादा बेटर है, लेकिन उनका फॉर्म रिसेंटली लास्ट दो मैच से अच्छा नहीं चल रहा है, और विकेट कीपिंग जो है रॉसिंगटन कर रहे हैं, ठीक है। और ये तीन नंबर पर आते हैं एम के पेपर, तो वो चीज़ है, उसके अकॉर्डिंग हम देखेंगे टॉस के बाद। अभी के लिए इन दोनों को लिया हुआ है। बाकी डेन विलास अगर इनकी टीम चेस करेगी तो दोनों को लेना सही रहेगा। फिर बात रही डेन विलास की, तो डेन विलास देखो कंसिस्टेंट स्कोर आ रहा है, लेकिन अभी क्या है कि ये टीम से डिमोट होते रहे हैं, कभी ऊपर आ रहे हैं, क्योंकि इन्होंने अपने आप को डिमोट किया। अभी रिसेंटली इनके टीम से अच्छे खासे प्लेयर्स जुड़े थे, तो फिर वहाँ पे इन्होंने विकेट कीपिंग भी छोड़ दिया था, लेकिन अभी पी सॉल्ट नहीं तो विकेट कीपिंग ही करेंगे। एक्सपीरियंस्ड है, कंसिस्टेंट स्कोरर है, अगर मौका मिलेगा तो लंबी पारी खेल सकते हैं, बट वही चीज़ है अभी तक इनके जो इनका बल्लेबाजी क्रम है थोड़ा नीचे है, लेकिन अगर आप को कुछ समझ नहीं आ रहा तो ये आपके लिए एक डिसेंट पिक रहेंगे, ध्यान रखना। बीस तीस रन ईजिली बना के दे सकते हैं, ऐसे ऐसे बल्लेबाजी हैं। नीचे कोई खास ऑप्शन है नहीं। यहाँ पे जॉस बटलर खेलेंगे नहीं, टिम डेविड अब जॉस बटलर नहीं है तो इनका बल्लेबाजी आने का चांसेस और ज़्यादा हाई रहेगा। और डेन विलास का जो मैंने आपको बताया कि यही एक रीज़न है ना लेने का कि वो डिमोट भी क्यों होते रहते हैं, क्योंकि अगर उनकी टीम का स्टार्ट अच्छा मिल गया तो टिम डेविड प्रमोट हो जाएंगे, देन वो डिमोट हो जाएंगे। बट टिम डेविड को कभी भी जरूरत पड़ेगी ये लोग प्रमोट करेंगे ही करेंगे, चाहे फर्स्ट बैटिंग चाहे सेकंड बैटिंग। और अच्छा रन बनता है यहाँ पे, तो मैं एक्सपेक्ट एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इनको प्रमोट किया जाए। उसके बाद स्टीवन क्रॉफ्ट लास्ट तीन मैचेस से थोड़ा फ्लॉप चल रहा है, बट उससे पहले कंसिस्टेंटली इन्होंने स्कोरिंग की हुई है, प्लस रन्स बनाने की क्षमता है इनमें, बड़े पारी खेल सकते हैं, बॉलिंग भी कर सकते हैं पार्ट टाइम, ठीक है। अभी के लिए इनको अपनी टीम में लिया है। टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज है, वेस्ले काफ़ी नीचे आते हैं तो उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे, हार्ड हिटर है बट काफ़ी नीचे आते हैं। उसके बाद पी वॉल्टर का मैंने आपको बता ही दिया है, चेजिंग में छोड़ने का रिस्क ले सकते हैं। कैटन जेनिंग्स है तो टेक्निकल बल्लेबाज, अच्छे बल्लेबाज हैं, लेकिन इस सीजन का फॉर्म, इनका फॉर्म काफ़ी ख़राब रहा है, जिसकी वजह से मैं नहीं ले रहा हूँ। बट बल्लेबाज कभी भी अच्छा पारी खेल सकते हैं, ये ऐसे बल्लेबाज हैं। बट अभी मिनी जीएल ग्रैंड लीग में ही ट्राई कीजिएगा, स्मॉल लीग में थोड़ा रिस्की रहेंगे क्योंकि पूरे सीजन ही आउट ऑफ फॉर्म रहा है। डैन लॉरेंस अच्छा स्कोरिंग कर लेते हैं मिडल ऑर्डर में आके, प्लस पार्ट टाइम गेंदबाजी डाल सकते हैं। अगर सिमोन हार्पर के ओवर खत्म हो गए और सामने लेफ्ट हैंडर टिके हुए हैं तो ये आपको एक आध ओवर बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं, प्लस बल्लेबाजी से अच्छी हिटिंग कर लेते हैं, तेजी में रन बनाते हैं, क्विक स्कोरिंग करना जानते हैं, ये इनकी खासियत है। तो मस्ट have pick कहूँगा मैं। उसके अलावा नीचे कोई खास ऑप्शन नहीं, रॉब जोन्स खेलेंगे तो काफ़ी नीचे आएंगे, उतने बेहतर नहीं है। बहनोन भी उतने बेहतर नहीं। आर दास को भले मिनी जीएल में एक आध टीम में ट्राई कर सकते हो।
ऑलराउंडर सेक्शन में Daniel Sams must pick any time promote हो जाते हैं, डेथ में गेंदबाजी करते हैं और भले आईपीएल में इनका उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा हो, लेकिन बीबीएल में आप जानते हैं इनको कप्तान बनाते हैं, यहाँ पे भी वही रोल प्ले करते हैं, तो must have pick plus captaincy option. Critchley Livingstone नहीं खेलेंगे, सिमोन हार्मर अपनी टीम से पूरे चार ओवर गेंदबाजी करते हैं, कप्तान है, उसके अलावा एक्सपीरियंस भी है रन्स बनाने का और अच्छा अच्छा खासा सौ से ज़्यादा मैचेस खेल चुके हैं, तो बड़े मैच में ऐसे प्लेयर्स को आप मिस मत करना। उसके अलावा ल्यूक वेल्स अच्छा कर रहे हैं, लेग स्पिन हो सकता है ओपन करें, अगर ओपन नहीं करेंगे तो मिडल ऑर्डर में खेलेंगे। और इनकी टीम से एक लेग जो लेग स्पिनर है वो चला गया, तो मोस्ट प्रोबेबली आपको अच्छे खासे ओवर डालते दिखेंगे। वैसे भी लास्ट दो तीन मैचेस ही अच्छे खासे ओवर ही डाल रहे हैं, ठीक है, तीन चार ओवर, तो मस्ट have pick रहेंगे। उसके अलावा नीचे डैनी लैम्ब अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो कंसीडर कर सकते हो, लेकिन उसमें भी ओवर का देखो कंफर्म नहीं रहता है, श्योरिटी नहीं रहता है, लास्ट में आकर कुछ हिटिंग करने के लिए जाने जाते हैं। अभी के लिए टीम में जगह नहीं बनी है। फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे दिया जाएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कॉमेंट सेक्शन में दे दिया है, तो जल्दी से जाइए जुड़ जाइए। यहाँ पर रिचर्ड ग्लीसन नहीं खेलेंगे। ल्यूक वुड इनकी टीम अगर फर्स्ट गेंदबाजी करेगी तो डेथ में आने के चांसेस रखेंगे, क्योंकि अपनी टीम से डेथ के बॉलर प्रॉपर एक यही है, तो इनको लिया है। अगर इनकी टीम वैसे उतने ज़्यादा देखो डिसेंट बॉलर है, उतने ज़्यादा विकेट टेकिंग नहीं कहेंगे, लेकिन फिर थोड़ा सा हिटिंग कर लेते हैं। और एक चीज़, अगर इनकी टीम पहले गेंदबाजी नहीं करेगी तो फिर शायद इनके जगह पे मैं आपको यहाँ पे एस कुक को प्रेफर करूँ, क्योंकि फिर एस कुक डेथ में आएंगे अपनी टीम से, डिसेंट बॉलर वो भी हैं, फर्स्ट इनिंग में अगर बॉलिंग डालेगी तो इनकी टीम डेथ में आने के चांसेस रहेंगे, तो उनको हमने ले लेंगे। उसके अलावा पार्किंसन खेलेंगे नहीं, एरन बियर्ड थोड़े ओवर कटने के चांसेस रहते हैं, लेकिन ये विकेट टेकिंग बॉलर हैं, ये इनकी अच्छी बात है। अगर आपको लगता है इनके ओवर कटेंगे तो सीधे सीधे आप इसके बाद एस कुक को ले लेना इनके जगह पे, जिसके ओवर कटने के चांसेस कम है। बट ए बियर्ड आपको थोड़ा सा जो है विकेट टेकिंग ज़्यादा एबिलिटी रखते हैं in compare to Samuel Cook, but experience Samuel Cook को ज़्यादा है। तो ये चीज़ें टॉस पे डिपेंड करेगा। अगर सैमुअल कुक मुझे यहाँ से ल्यूक वुड भी चाहिए होंगे तो एरन बियर्ड को ड्रॉप करके हम सैमुअल कुक को ले सकते हैं। बी एलिसन थोड़े एवरेज पिक ही रहेंगे। टॉम हार्टली यहाँ पे मस्ट पिक रहेंगे। इस सीजन इनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है, इससे पहले इनका रिकॉर्ड भी उतना इंप्रेसिव नहीं था, इस सीजन काफ़ी इंप्रेस किया है। प्लस ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, सामने वाली टीम में राइट हैंडर्स अच्छे खासे, तो इनको लिया हुआ है। टॉम बेली खेलेंगे ये लोग, एक एवरेज पिक ही रहेंगे। नीचे कोई और खास प्लेयर है नहीं जो स्क्वाड में है, है भी तो यहाँ पे जे मॉलरी है जो कि शायद ना खेले, खेलेंगे भी तो उतने अच्छे पिक नहीं। तो दोस्तों अभी के लिए जो टीम बन रही है कुछ इस प्रकार से है, जहाँ पे कप्तानी मैंने डैनियल सैम्स को दिया है, वाइस कप्तानी टिम डेविड को दिया है। आप क्या कर सकते हैं, सिमोन हार्मर अच्छे ऑप्शन है, ल्यूक वेल्स अच्छे ऑप्शन है कप्तानी वाइस कप्तानी के। अगर टिम डेविड की टीम पहले बल्लेबाजी नहीं कर रही है तब आप डैन लॉरेंस, सिमोन हार्मर, क्योंकि डैन लॉरेंस बॉलिंग कर सकते हैं, प्लस ल्यूक वेल्स, इनको भी कप्तानी दे सकते हैं, वाइस कप्तानी, ठीक है। ये चॉइस आपकी रहेगी प्योर। अभी के लिए टिम डेविड को दिया है। इवन आप स्टीफन क्रॉफ्ट जो कि लास्ट तीन मैचेस से फ्लॉप है, बट उससे पहले अच्छा परफॉर्मेंस था, और यहाँ से रॉसिंगटन अगर हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं, लास्ट दो मैचेस से फॉर्म में। उसके अलावा यहाँ से जो ये एम पेपर, ठीक है, ये भी अच्छे बल्लेबाज है, बस दो लास्ट मैचेस में इनका परफॉर्मेंस निकल के नहीं आया, तो इनको भी अगर आप वीसी कर रहे हैं तो कोई खास वो नहीं है, क्योंकि आपके ओ, कोई आपको अलग नहीं लगेगा, क्योंकि आपके जो ओपोनेंट होंगे वो लोग का आप इनको वीसी करते हुए ला के लाते हुए दिख सकते हैं, क्योंकि और कोई खास प्लेयर है नहीं। तो इनमें से कोई भी आप वीसी कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगता हो। मैंने जो प्रेफर किया है डैन लॉरेंस, उसके बाद सिमोन हार्मर और ल्यूक वेल्स, अभी के लिए मैंने टिम डेविड को किया है। इसके अलावा कुछ भी चेंज होगा मैं टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, जल्दी से जाइए जुड़ जाइए, और वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी सबसे पहले कमेंट में मिल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए।